हेलो, मेरा नाम है Rishi Nishad and welcome back to yet another super important video. ये वीडियो उन सभी लोगों के लिए अगर आप एक नया trimmer ढूंढ रहे हो या फिर आपका पुराना trimmer खराब हो चुका है और उसका बैटरी बैकअप बहुत ख़राब हो गया है, बार बार उसे चार्ज करना पड़ता है या फिर वो trimmer आपको उतनी ज़्यादा शार्प ट्रिमिंग नहीं दे पाता है, दोनों में से एक रीज़न तो होगा ही या फिर दोनों रीज़न भी हो सकते हैं।
हाँ, ये समस्या है रे।
ये है nova NHT 1058 trimmer और इसको मैं पिछले दो महीने से यूज़ कर रहा हूँ। एक और चीज़ मैं क्लियर कर दूँ कि ये वीडियो किसी भी तरीके से इस ब्रांड ने स्पॉन्सर नहीं किया है, इसमें मैंने अपना एकदम जेन्युइन रिव्यू दिया है। मैंने अपनी पुरानी वीडियो में भी कहा है time is money which I don't have, इसीलिए आपका ज़्यादा टाइम बर्बाद नहीं करूंगा, कम से कम समय में इस trimmer के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन शेयर करने की कोशिश करूंगा और बारीक से बारीक चीज़ों पे बात करेंगे। तो कुछ ऐसे बॉक्स में आता है ये trimmer, बहुत बेसिक सी पैकेजिंग है, कोई बहुत हाई फंडू पैकेजिंग नहीं है और इस पर बहुत सारी इन्फॉर्मेशन भी रिटर्न है, तो उनको एक एक करके मैं आपको बताऊंगा और उनमें से क्या क्या चीज़ें वर्क करती हैं इन पे भी बात करेंगे। पर उससे पहले इसकी Unboxing कर लेते हैं। इस बॉक्स को आप ओपन करोगे तो इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मिलती है वो है ये nova NHT 1058 trimmer. के बाद इसमें एक चार्जिंग कॉर्ड मिल जाती है, एक ब्रश मिल जाता है फॉर क्लीनिंग, एक ल्यूब्रिकेंट मिल जाता है इस trimmer को क्लीन करने के बाद मशीन पे लगाने के लिए। दो अटैचमेंट्स भी मिल जाते हैं। पहला अटैचमेंट जो है वो वन एम एम से लेके टेन एम एम तक की लेंथ सेटिंग के लिए काम करता है और दूसरा अटैचमेंट जो है वो इलेवन एम एम से लेके ट्वेंटी एम एम तक की लेंथ सेटिंग के लिए काम करता है। इसमें आपको एक इंस्ट्रक्शन मैनुअल मिल जाती है जिसमें इंस्ट्रक्शंस और प्रिकॉशंस लिखे हुए हैं इस trimmer को यूज करने के लिए। अब ये trimmer ऑन पेपर क्या क्या चीजें ऑफर करता है और क्या क्या चीजें एकदम सही हैं उस पर बात कर लेते हैं। अगर आप ट्रेवल कर रहे हो और इस trimmer को आपने ऐसे ही अपने सूटकेस में रख लिया और ये वाला बटन गलती से दब जाए तो इस trimmer की सारी बैटरी खत्म हो जाएगी और इसीलिए इस trimmer में आपको Travel Lock feature मिल जाता है। अब आप इस बटन को एक बार प्रेस करोगे तो ये trimmer ऑन हो जाएगा, एक बार और प्रेस करोगे तो ये trimmer बंद हो जाएगा। लेकिन लेकिन Travel Lock को एक्टिवेट करने के लिए आपको इस बटन को तीन सेकंड के लिए प्रेस एंड होल्ड करना है और फिर ये तीन एलईडी लाइट्स ब्लिंक करेंगी और इसका मतलब है कि Travel Lock एक्टिवेट हो गया है। अब अगर आप इस trimmer के इस बटन को कितनी बार भी क्लिक करोगे ये स्टार्ट नहीं होगा, सिर्फ ये तीन एलईडी लाइट्स जो होती हैं वो ब्लिंक करेंगी। और अगर आपको Travel Lock को डीएक्टिवेट करना है तो अगेन आपको इस बटन को तीन सेकंड के लिए प्रेस एंड होल्ड करना है, फिर या फिर इस trimmer को चार्जिंग में लगा देना है और Travel Lock जो होता है वो डीएक्टिवेट हो जाएगा और आप इस trimmer को फिर से रेगुलर तरीके से यूज कर सकोगे। तो ये फीचर एकदम अच्छे से काम करता है, इसीलिए इसमें ग्रीन चेक है और इसको फाइव रेटिंग्स मिलेंगी इस फीचर में। दूसरी चीज जो मेंशनड है यहाँ पे वो है Quick Charge. अब ये कितना क्विकली चार्ज होता है उस पर बात करते हैं। तो बाकी जो ट्रिमर्स होते हैं उनको फुल चार्ज होने में एटलीस्ट छः से आठ घंटे लगते हैं। अगर आपको उन्हें थोड़ी देर यूज़ करना है तो आप थोड़ा सा चार्ज करो, आप उन्हें यूज़ कर सकते हो, लेकिन फुल चार्ज करने के लिए एटलीस्ट छः से आठ घंटे लगते हैं। लेकिन इस trimmer को आप सिर्फ दो घंटे में फुल चार्ज कर सकते हो, विच इज़ क्वाइट इंप्रेसिव. पर आपको ये कैसे पता लगेगा कि इस trimmer को चार्ज कब करना है? तो इसमें आपको तीन इंडिकेटर्स मिल जाते हैं। अगर पहला इंडिकेटर सिर्फ जल रहा है तो इसका मतलब इसके अंदर जो बैटरी है वो है दस से तीस परसेंट। अगर दो इंडिकेटर जल रहे हैं कॉन्टिन्यूसली तो इसका मतलब इसके अंदर बैटरी है तीस से साठ परसेंट। और अगर तीनों इंडिकेटर जल रहे हैं तो इसका मतलब इसमें बैटरी है साठ से सौ परसेंट के बीच में। तो अभी तीनों इंडिकेटर चल रहे हैं, इसका मतलब इसमें बैटरी जो है वो अराउंड हंड्रेड परसेंट या अराउंड सिक्सटी टू हंड्रेड परसेंट के बीच में है। और अगर इसमें बहुत ज़्यादा कम बैटरी है तो फिर ये जो पहला इंडिकेटर है वो ब्लिंक करने लगता है। इन that case आपको इस trimmer को चार्ज करना पड़ेगा। अब उस फीचर की बात करते हैं जो इस trimmer का यूएसपी है।
और वो है इसका रन टाइम। ये trimmer एक बार फुल चार्ज करने पे 200 मिनट्स का रन टाइम देता है, विच इज़ मैसिव. आपको कोई ऐसा trimmer नहीं मिलेगा जो 1000 से नीचे के प्राइस पॉइंट पे आता है या फिर इनफैक्ट 2000 के नीचे प्राइस पॉइंट पे आता है जिसमें इतनी ज़्यादा बैटरी लाइफ मिलती है। को मैंने लगभग दो महीने पहले मंगाया था और जैसे ही ये आया था तभी मैंने इसको फुल चार्ज कर लिया था और तब से अब तक इसका जो बैटरी इंडिकेटर है वो थ्री पे ही दिखा रहा है। और इस trimmer का ये भी दावा है कि ये एक बार चार्ज करने पे 140 दिन तक के चलेगा। तो ऑलरेडी दो महीने हो चुके हैं, मैंने और मेरे भाई ने इस trimmer को दबा के यूज़ करा है, फिर भी इसका जो बैटरी इंडिकेटर है वो थ्री पे ही है। तो मैं कह सकता हूँ कि जो इनका दावा है 140 दिन वाला वो आराम से फुलफिल हो जाएगा, क्योंकि मुझे लगता है कि ये दो महीने और अभी आराम से चल जाएगा। तो फिर चार्जिंग टाइम और बैटरी बैकअप में इसको ग्रीन चेक मिलता है और अगेन इसको फाइव स्टार की रेटिंग मिलेगी। तीसरा पॉइंट है, ये trimmer I P X seven waterproof rating के साथ आता है। अब ये I P X seven waterproof rating होती क्या है? तो इस रेटिंग का मतलब है कि ये trimmer एक मीटर पानी के अंदर तीस मिनट तक के बिना खराब हुए सर्वाइव कर सकता है। अब ये चीज़ आप टेस्ट करो, ये तो मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा, लेकिन मैंने इसको टेस्ट करने के लिए रनिंग टैप वाटर के नीचे इसको आराम से वॉश किया है और ये अभी भी एकदम फाइन वर्क कर रहा है। तो मैं कह सकता हूँ कि अगर आपको इसे वॉश करना है तो उसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। आप सिंपली इसे ओपन करो या ऐसे ही रनिंग टैप वाटर के नीचे रख दो और ये क्लीन हो जाएगा बिना खराब हुए। तो वाटर प्रूफिंग में भी इसे ग्रीन चेक मिलेगा और फाइव स्टार की रेटिंग मिलेगी। फोर्थ पॉइंट है फोर्टी लेंथ सेटिंग्स। अब नोवा को छोड़ के मैंने अभी तक कोई भी ऐसा trimmer नहीं देखा है जो एक हज़ार के नीचे प्राइस पॉइंट पे आता हो और उसमें आपको फोर्टी लेंथ सेटिंग्स मिलती हो। फर्स्ट क्लिपर से आपको वन एम एम से लेकर टेन एम एम तक की लेंथ सेटिंग्स मिलेंगी, जो स्टार्ट जीरो पॉइंट फाइव से होती हैं या फिर आप कह सकते हो वन से होती हैं, फिर 1.5, 2, 2.5, 3 और इसी तरह ये 10 mm तक के जाती हैं। बेसिकली 0.5 mm का गैप रखा है। और जो दूसरा क्लिपर है वो 11 mm से लेकर 20 mm तक की लेंथ सेटिंग प्रोवाइड करता है और ये स्टार्ट होता है 11 से, then 11.5, then 12, then 12.5 and it goes up to 20 mm। और अगर आप इस क्लिपर को हटा देते हो तब आपको जीरो साइज ट्रिमिंग मिलेगी। अब इस क्लिपर को हटाने के बाद कितनी फाइन ट्रिमिंग मिलेगी वो भी आपको मैं दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हो कि मेरे चीक्स वाले एरिया में थोड़े अनवांटेड हेयर हैं, इनको मैं आपको रिमूव करके दिखाऊंगा क्योंकि इस एरिया में मुझे हेयर बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तो अपवर्ड डायरेक्शन में से ट्रिम करूंगा जिससे जड़ से बाल निकल जाए। मेरे ये अनवांटेड हेयर ऑलमोस्ट निकल चुके हैं और आप देख सकते हो कि कितनी फाइन ट्रिमिंग मिली है। अब इसे देख के लग रहा है कि एकदम जीरो साइज ट्रिमिंग तो नहीं मिली है, जीरो पॉइंट फाइव एम एम की है। I think इससे भी बेटर ट्रिमिंग करने के लिए या एकदम फाइन ट्रिमिंग करने के लिए आपको इससे बेटर trimmer की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि एकदम फाइनेस्ट ट्रिमिंग तो ये प्रोवाइड नहीं करता है। लेकिन अगर आप 0.5 mm से लेकर 20 mm या 40 mm तक की लेंथ सेटिंग का यूज करना चाहते हो तो उसमें ये प्रिसिशन एकदम अच्छा देता है। और ये trimmer सेल्फ शार्पनिंग ब्लेड के साथ आता है, तो इसकी जो शार्पनेस है वो खत्म नहीं होती और लॉन्ग टाइम के लिए आपका ये साथ देगा, वो भी प्रिसिशन के साथ। तो लेंस सेटिंग्स में इसको ग्रीन चेक मिलेंगे, लेकिन जो रेटिंग्स है वो इसको फोर स्टार ही मिलेंगी, क्योंकि एकदम जीरो साइज ट्रिमिंग ये नहीं करता है उतने प्रिसिशन के साथ। इस trimmer की जो मुझे सबसे अच्छी चीज लगती है वो है इसका वेट। ये trimmer काफी ज्यादा लाइट वेट है या मैं कहूंगा फ्लाई वेट है, और इसमें एट हंड्रेड एम ए एच की बैटरी आती है, फिर भी ये इतना हल्का है। बाकी जो ट्रिमर्स मैंने यूज करे हैं वो फिर भी हाथ में थोड़ा पता लगते हैं, लेकिन ये trimmer बहुत ज्यादा हल्का है, बिल्कुल पता ही नहीं लगेगा जब भी आप इससे ट्रिम करोगे। इसके वेट की बात करें तो इसका वेट है ओनली 131 ग्राम, वो भी इस क्लिपर के साथ। इसके डिज़ाइन की बात करें तो वो भी काफ़ी ज़्यादा स्लीक है, बहुत नया नहीं है, लेकिन फिर भी काफ़ी ज़्यादा हैंडी और इसमें ग्रिप भी आपको बहुत अच्छी मिल जाती है। और इसका कलर भी मैट ब्लैक है, कोई शाइनी फिनिश वाला नहीं है, इसलिए जल्दी उतना गंदा भी नहीं होता है, इस पर उतने स्क्रैच भी आते हैं तो पता नहीं लगते। बेसिकली इसके डिज़ाइन में उतना कुछ नया नहीं है, लेकिन एक चीज़ जो बहुत अच्छी है वो है इसके एलईडी इंडिकेटर्स, जो बैटरी लेवल को बहुत क्लियरली शो करते हैं, जिसकी वजह से ये काफ़ी ज़्यादा कन्वीनियंट हो जाता है। तो इसके design, in hand feel and practicality के लिए इसको फोर आउट ऑफ फाइव रेटिंग्स मिलती हैं। एक रेटिंग सिर्फ मैंने इसलिए काटी क्योंकि इसका डिजाइन बहुत ज़्यादा नया नहीं है। इसके प्राइस की बात करें तो ये 699 से लेके 899 के प्राइस पॉइंट के बीच में रिवॉल्व करता है। प्राइस ऊपर नीचे होता रहता है, कभी कभी सेल में ये 699 से भी नीचे प्राइस पे मिल जाता है। तो इसका करंट प्राइस क्या है वो कंफर्म करने के लिए मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहां से आके इसको चेकआउट कर सकते हो और चाहो तो वहां से भी इसकी रेटिंग्स एंड रिव्यूज पढ़ सकते हो। तो ये था एक डिटेल्ड रिव्यू इस trimmer को लेके। I think मैंने इसके बारे में सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर कर लिए हैं, लेकिन फिर भी अगर कुछ बच गया हो, मिस हो गया हो तो आप कॉमेंट सेक्शन में बेझिझक पूछ सकते हो, या फिर आप मुझे Instagram पे मैसेज कर सकते हो, वहां पे मैं आपको जल्द से जल्द रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। तो अगर आप अभी वीडियो पे हो और अगर वीडियो पसंद आया है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, और फ्यूचर में ऐसी बहुत सारी वीडियोस आने वाली हैं जो आपकी लाइफ को और आपकी स्किन को और बेटर कर सकती हैं। तो अगर आप चाहो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। डिसअपॉइंट बिल्कुल भी नहीं होगे फ्यूचर में। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए stay safe, stay healthy and stay groomed. Rishi Nishad signing off until you see me next time. Tata.